आज बनाएँगे मटर पनीर की सब्ज़ी, जिसमें हम बिना प्याज लहसुन को यूज़ किए बिल्कुल आसान तरीके से इसे बनाएँगे। होटल जैसा स्वाद आपको घर पर ही मिलेगा। तो चलिए इस रेसिपी को शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने लिए हैं चार मीडियम साइज़ के टमाटर। इन्हें धोकर रफली काट लेंगे। साबुत मसालों में दो हरी इलायची, तीन से चार लौंग, सात से आठ काली मिर्च और एक बड़ी इलायची को लेंगे। काली मिर्च और लौंग इसमें ज़्यादा है, इसलिए इसे पूरा नहीं डालेंगे। अब इसी के साथ दो तेज पत्ते इसमें डालने के लिए लिए हैं। दो खड़ी यानी साबुत कश्मीरी मिर्च इसमें डालेंगे। अगर ये ना हो तो कोई बात नहीं, इसकी जगह कश्मीरी मिर्च पाउडर को यूज़ करेंगे। सब्जी में डालने के लिए ताज़ा दही आधा कटोरी लेकर इसको चम्मच से फेंट लेना है। खट्टा दही बिल्कुल भी यूज़ ना करें, नहीं तो सब्जी खट्टी बनेगी जो खाने में अच्छी नहीं लगेगी। अब हमें एक कटोरी लेनी है जिसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे। बिना प्याज लहसुन की सब्जी है इसलिए मसाले थोड़े ज़्यादा लग जाते हैं। डेढ़ छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, दो छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटी चम्मच रेगुलर लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच भरकर या फिर डेढ़ छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। चौथाई कप पानी डालकर मसालों को घोल लीजिए, जिससे मसाले फूल जाएँगे। इस तरह से मसालों को घोलकर जब भी सब्जी बनाएँगे, सब्जी का टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है, काफ़ी हद तक ताज़े पिसे मसालों की तरह। ये मसाले अच्छे से घुल चुके हैं, अब इसको साइड में रखते हैं। ताज़े पनीर के छोटे छोटे क्यूब्स कर लीजिए। मैंने आधा किलो ताज़ा पनीर यूज़ किया है। ताज़े पनीर की बनी हुई सब्ज़ी खाने में अच्छी लगती है। ये मैंने छोटा सा टुकड़ा पनीर का बचा लिया है, इसको हमने काटा नहीं है, बाद में यूज़ करेंगे। अब मैंने एक कढ़ाई ली है, इसको गैस पर रखकर गर्म कर लेते हैं। फिर इसमें तीन से चार टेबल स्पून ऑयल को डालकर गर्म करना है। जब तेल गर्म हो जाए तब इसमें चौथाई छोटी चम्मच हींग और आधा छोटी चम्मच ज़ीरा डालेंगे। सारे खड़े मसाले डालकर इसको मीडियम फ्लेम पर चला लेना है। मैंने इसमें काजू या फिर मगज को नहीं डाला है। अगर आप डालना चाहते हैं तो सात से आठ काजू या फिर एक से डेढ़ टेबल स्पून मगज को डाल सकते हैं और फिर चला लीजिए। मसाले भुन चुके हैं। अब इसमें रफली कटे हुए टमाटर को डाल देते हैं। टमाटर डालकर इसे चला लेना है। टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाएं, इसलिए इसमें हम एक छोटी चम्मच नमक को डालकर मिक्स कर लेते हैं। नमक डालने से टमाटर बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे। डेढ़ छोटी चम्मच इसमें कसूरी मेथी को डालकर चला लेते हैं। इसके डालने से सब्जी में बहुत बढ़िया सी खुशबू और फ्लेवर दोनों आ जाएंगे। टमाटर और भी जल्दी सॉफ्ट हो जाए इसलिए ढककर पाँच मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे। पाँच मिनट बाद लिड को हटाकर चेक करते हैं, टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं। अब गैस को बंद करके इसको ठंडा होने देंगे, क्योंकि ठंडा होने पर इसका पेस्ट बनाना है। टमाटर अब पूरी तरह से ठंडे हो चुके हैं। इसमें से तेज पत्ते को निकाल देते हैं। आप चाहें तो बड़ी इलायची को भी निकाल सकते हैं। अब इसको ग्राइंडिंग जार में डालकर इसका पेस्ट बना लेंगे।
टमाटर का पेस्ट बना लिया है, अब इसको छान लेंगे। इस पेस्ट को छानने के लिए किसी भी बर्तन पर स्टील की मोटी जाली वाली छन्नी रखकर उसमें इस पेस्ट को डालकर चम्मच से चलाकर छान लेना है। ऐसा करने पर जो मसाले अच्छे से नहीं पिसे हैं वो छन्नी के ऊपर रह जाएँगे। अब आधा कप पानी ग्राइंडिंग जार में डालकर हिला लेंगे और फिर इसी छन्नी में डालकर छान लेंगे। फिर से एक कढ़ाई लेनी है, इसमें एक टेबलस्पून ऑयल को डालकर गरम करना है। फिर इसमें आधा छोटी चम्मच ज़ीरा डालकर तड़का लेंगे। ज़ीरा के तड़कने के बाद इसमें भीगे हुए मसाले डालकर चला लेना है। चार से पाँच minute low to medium flame पर मसाले भूनेंगे। मसाले जब अच्छे से भुनेंगे तो सब्ज़ी खाने में ज़्यादा अच्छी लगती है, नहीं तो मसालों का कच्चापन सब्ज़ी का टेस्ट बिगाड़ देता है। मसाले अच्छे से भुन चुके हैं, अब इसमें टमाटर का पेस्ट डाल देते हैं। अब इसको चला लेते हैं और इसमें उबाल आने देते हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए। आप देख सकते हैं कि ग्रेवी में उबाल आ चुका है। इस समय हम फेंटा हुआ दही डालकर इसे लगातार मिक्स करेंगे। गैस की फ्लेम स्लो कर लेंगे। जब तक ग्रेवी में उबाल ना आ जाए तब तक इसको लगातार चलाना है, नहीं तो दही फट सकता है। उबाल आ चुका है। अब इसमें आधा कटोरी हरी मटर के दाने डाल देंगे। ये मैंने फ्रोज़न मटर को ली है। इसी समय इसमें पनीर के क्यूब्स डाल देते हैं। इनको चला लेंगे। अब इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे, क्योंकि नमक हमने पहले भी टमाटर में डाला था, इसलिए हिसाब से इसमें नमक डालेंगे। इसको चला लेंगे। अब इसको ढक कर 10 मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर बनने देते हैं। 10 मिनट बाद सब्ज़ी कुछ इस तरह से है। अब इसमें ग्रेट करके पनीर डालेंगे, जो कि बचा कर रखा था। इसको मिला लेंगे। आप चाहें तो इसमें एक छोटी चम्मच चीनी को भी डाल सकते हैं, जो कि टेस्ट बैलेंस करती है। दो मिनट तक और इसको पका लेते हैं। सब्ज़ी हमारी बन चुकी है, गैस को बंद कर लेंगे और इसको निकाल लेते हैं। ये लीजिए बिना प्याज लहसुन से बनी इस मटर पनीर की सब्ज़ी को, जो स्वाद में बहुत ही ज़्यादा लाजवाब है। इसको हमने गार्निश किया है घर की फ्रेश मलाई से, जिसको हमने हल्का सा चम्मच से चला लिया है। अब डाला है ग्रेट करके पनीर और कटी हुई हरी धनिया। सब्ज़ी अगर ठंडी होकर गाढ़ी हो जाए तो पानी को गर्म करके सब्ज़ी में डालकर मिक्स कर लीजिए। इसके साथ नान, मिस्सी रोटी, पराठा, पूड़ी कुछ भी खाइए, खाने में मज़ा आ जाएगा। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए।